खनुआ नाला में मचली मारते समय पाने में डूबने से हुई मौत परिवार में दो छोटे बच्चे हैं और परिवारी जनों का रो रोकर बुरा हाल हो गया है आज दिनांग 3 ओक्टोबर 2022 को सुभा खनुआ नाला में मुरक टवा पुल के पास उनका शब मिला जिनकी मृत्यू पानी में डूबने से हुई है ये बात उनके भाई कोमल निशाद का कहना है कि संबन में पत्रकार राजन सिंग ने जब ग्राम बंचायत कुड़वा और फदिलीप नगर के परधान प्रतने दी प्रमोथ सिंग से कामोथ सिंग से बात की तो उन्होंने मृतक के परिवार को किसान बीबा योजना के तहरते लगबग 5 लाख रुपए तक की सहयोग राशी मिलने की बात कही समानित लोगों के द्वारा कसिया थाना प्रिशाशन को जिम्मेदारी दी गई मौके पर पहुची प्रिशाशन के द्वारा जाज परताल की गई दरोगा रवीबूशड राय से पत्रकार राजन सिंग ने मामले को गंबीरता से लेने की बात की तो उन्होंने भी मचली मारते समय पैर फिसल कर पानी में डूबने से मौत होने की जानकारी दी शब को अगरिम कारेवाही हेतु पोस्टमॉटम के लिए भेज़ दिया गया है पोस्टमॉटम रिपोर्ट मिलने पर ही सचाई का पतार लग जाएगा यह मामला है, कहां का मामला है? यह मामला सीताराम टोला का है गटना सिटाराम तोला के निवासी है और दो पहर में ये मचली उचली मारने के लिए घर से निकले है और संजोग दुरभाग्य दुरभाग्य ही इसको कहा जायएगा कि अपने जीवन यापन के लिए घर से निकले हैं और मचली मारते समय ये नहर में हमको लगता है कि घागी जो नाला नाला है इस खनुआ नाला में गिरे हैं और वहां कोई नहीं रहा होगा इसलिए ये बच नहीं पाए हैं और पानी के चपेट में आ गये हैं घटना तो बड़ा मतलब हाँ है लेकिन यह है कि इनके परिवार की इस्टिवी अच्छी नहीं है तो क्या सरकारी इनके परिवार की इस्टिवी को देखती हुए क्या कुछ योगदान देना है एक दम मदद करेगी गवर्मेंट के लिए बहुस्ता है यह किसान है किसान बीमा इनको मिलेगा और ही जो अनुदान तहसील से होगा वो मिल जाएगा तो जो भारत सरकार से आवंटित है किसान बीमा के रूप में वो तो इनको मिली जाएगा चली दने बाद आपका सुर नाम हमारा नाम कामोत सिंह कुड़वा उर्प दिरिपनगर प्रधान प्रत्मित